Hello students, welcome back to my channel Smart Study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 25 करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है इंग्लिश। ये वर्कशीट 23 दिसंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet lesson this is Jody's phone continue. तो आइए देखते हैं कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, पहले इन्हें सॉल्व करते हैं बेटा। How would you feel if you lose your pet? अगर आप अपने पेट को गुमा देते हैं या खो देते हैं तो आपको कैसा फील होगा? आप सैड होंगे, हर्ट होंगे, डिसअपॉइंट होंगे, हेल्पलेस होंगे, एनी अदर। तो आपका आंसर हो जाएगा सैड, कि बहुत दुख होगा कि अगर आपका पेट क्या होता है आपसे दूर हो जाता है। Would you try to find it? How? क्या आप उसे ढूंढने की कोशिश करेंगे? तो यस, बिल्कुल हम उसे ढूंढने की ज़रूर कोशिश करेंगे। और हाउ, कैसे? देखो हम क्या कर सकते हैं कि जितने भी घर के आसपास के शेल्टर हैं उनमें हम उन्हें ढूंढ सकते हैं, वहाँ पे पता लगा सकते हैं। इसके अलावा उसकी रिपोर्ट करवा सकते हैं कि आपका पेट गुम गया है, या क्योंकि जो फाइन जो अगर कोई पेट अगर अपने होस्ट से या जिस अपने घर से क्या हो जाता है, लॉस्ट हो जाता है, तो वो बहुत डर जाता है, तो वो कहीं छुप ऐसे कोने में कहीं छुप कर बैठा होगा, तो हम ऐसी हर एक जगह पर उसे ढूंढेंगे। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो देखिए बेटा क्या होगा इसका answer. File a lost pet report with every shelter and visit the nearest shelter daily. भी क्या होगा, या तो हम क्या कर सकते हैं, एक रिपोर्ट कर सकते हैं एवरी शेल्टर, जो भी आसपास में जहाँ पे भी एनिमल्स रहते हैं उनके हम क्या कर सकते हैं, रिपोर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा विजिट कर सकते हैं उस जहाँ पे भी जो भी नियर हमारा शेल्टर है वहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। Pet are often afraid when they are lost. Pet क्या होते हैं, ज़्यादातर जब गुम जाते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, बहुत डरे हुए होते हैं। फाइंडिंग हाइडिंग प्लेस, उनके जो छुपने की जगह ढूंढूंगा। एंड यूजली नियर बाय, जितने भी जो नियर बाय यूजली जो छुपने की जगह होगी या कोना जहाँ पे, जहाँ क्या होता है अगर डरा हुआ जो एनिमल है या पेट है छुप सकता है, ऐसी जगह को ढूंढने की कोशिश करूँगा और पूरे मन से अपने डॉग को क्या करूँगा, ढूंढने की ट्राई करूँगा। तो आइए करते हैं आज की वर्कशीट। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। बेटा हम पढ़ रहे हैं जोडीज फ़ोन। हमने पिछली वर्कशीट में देखा था कि जोडी के जो फादर हैं उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए उन्होंने उन, उनको स्नेक ने बाइट किया था। हमने पिछली से पिछली वर्कशीट में देखा था बेटा कि उनके फादर को स्नेक ने बाइट किया था, तो उनकी जान बचाने के लिए उन्होंने एक डो डियो हम कहेंगे जैसे कि डियर के डियर को उन्होंने क्या कर दिया था, मार दिया था, और उसका एक छोटा बच्चा था जिसे फ़ोन कहते हैं। तो जोडी उस फ़ोन के लिए बहुत परेशान होता है और वो उस जॉन को वहाँ से, जो फ़ोन है सॉरी उस फ़ोन को जो फॉरेस्ट है वहाँ से लाना चाहता है। तो ये बात हमने पिछली वर्कशीट में देख ली थी। तो इसी के लिए वो मिल विल के साथ में फॉरेस्ट की तरफ निकल जाते हैं उस फ़ोन को ढूंढने के लिए।
तो आइए आगे देखते हैं क्या होता है वर्कशीट में। Jody gave himself over the thought of fawn of the fawn. अब जोडी ने अपनी जो जितनी भी थॉट वो उसको लेकर जब मिलविल के साथ जा रहा था, हॉर्स पर बैठ गया था वो, अब उसने अपने क्या किया, अपनी वो सारी जो थॉट है एक बार उसने निकाल दी, अपना क्या किया कि अब वो क्या चाहता है, उस फ़ोन को किसी न किसी तरीके से उसे पाना चाहता है। They pass the abundant clearly. अब वो क्या एकदम रास्ता अच्छे से देखना चाहता है और वो ढूंढना चाहता है कि कहीं ना कहीं से उसे फ़ोन जो है वो मिल जाए। He said cut to the north Millville. उसने मिलविल से कहा कि भाई आप नॉर्थ हो जाइए, अब नॉर्थ की तरफ टर्न ले लीजिए। It was up here that Pa got bitten by the snake and kill the doe and I saw the fawn. अब वो क्या कह रहा है कि यहाँ से आप क्या कर लीजिए, नॉर्थ की तरफ हो जाइए, क्योंकि यहीं पे पा को क्या किया था, पा मतलब उसके फादर को जो स्नेक ने बाइट किया था और यहीं पे जो डू था मतलब जो डियर थी उसको मारा गया था और मैंने यहीं पे फ़ोन को देखा था। Suddenly Jody was unwilling to have Millville with him. Suddenly अब धीरे धीरे जो सडनली क्या हुआ, जोडी जो था उसको ना मिलविल को अपने साथ लाकर अच्छा नहीं लग रहा था। If the fawn was dead or could not be found, he could not have his disappointment seen. अब उसे मन में ऐसा लगने लगा कि अगर फ़ोन डेड हो गया है और वो उसे ढूंढ नहीं पाए हैं, could not be found, अगर उसे ढूंढ नहीं पाए हैं तो वो जितना डिसअपॉइंटमेंट होगा उसे, जितना दुख होगा वो उसे मिलविल को दिखाना नहीं चाहता। And if the fawn was there, अगर फ़ोन वहाँ पे होता है, the meeting would be so lovely and so secret that could not be indulged to share. अब उसके दोनों ही उसके मन में बात है कि अगर उसे मिल जाता है तो वो जितना खुश होगा, जितनी लवली वो फीलिंग होगी, वो भी उसके साथ में मिलविल के साथ शेयर नहीं करना चाहता। देखो दोनों ही बात कह रहे हैं यहाँ पे कि अगर वो नहीं मिलता, वो जो डिसअपॉइंटमेंट होगा वो वाला सीन भी वो नहीं दिखाना चाहता है मिलविल को, और इसके अलावा अगर वो मिल जाता है तो जितनी उसको खुशी होगी, वो लवेबल सीन होगा, वो भी वो मिलविल को नहीं दिखाना चाहता है। He said it is not far now but the scrub is very thick for a horse, I can make it on foot. अब वो कहता है कि वो यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, जहाँ पे बाइट किया था स्नेक ने, जो जगह थी जहाँ पे उसने फ़ोन को देखा था वो जगह यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, यहाँ पे हॉर्स नहीं जा सकेगा क्योंकि रास्ता क्या है, ठीक है, यहाँ पे हॉर्स नहीं जा सकेगा। I can make it on foot, मैं पैदल ही चला जाता हूँ। आगे देखिए क्या कहा गया है बेटा, but I am afraid to leave you boy. वो जो मिलविल है वो कहता है भाई मुझे डर लग रहा है तुम्हें अकेले छोड़ते हुए, सपोज you get lost और got bitten by the snake too, कि हो सकता है कि तुम्हें क्या करे, तुम गुम जाओ या तुम्हें स्नेक बाइट कर ले। वो ये कहता है कि भाई मैं अब अकेले चला जाऊंगा। तब मिलविल उसे कहता है भाई मुझे डर लग रहा है तुम्हें अकेले छोड़ते हुए, या तो हो सकता है तुम्हें स्नेक बाइट कर ले, या क्या कर सकता है, या तुम गुम सकते हो। I will take care, भाई मैं अपना ध्यान रख लूँगा। It might take me a long time to find, हो सकता है उसे ढूंढने में मुझे थोड़ा टाइम लग जाए। The fawn he was wondered, उसने मतलब ऐसे टेंशन में वंडर्ड होकर कहा कि भाई हो सकता है उसे ढूंढने में मुझे थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाए। Leave me off right here, कि मुझे यहीं पर छोड़ दो। All right but you take it easy now, भाई ठीक है मैं यहाँ छोड़ देता हूँ, तुम आराम से, मतलब टेंशन मतलब आराम से। Now You know north here and the east, तुम यहाँ से जानते हो कि नॉर्थ कहाँ पे है, ईस्ट कहाँ पे है। वो मुझसे पूछ रहा है कि तुम्हें यहाँ का डायरेक्शन और ये सब पता है। There and there that tall pin make a bearing, मतलब उसने उस कहा कि यहाँ यहाँ करके उसने एक लंबी से सांस लेते हुए इस तरह से बोला। So long so long Millville, भाई ध्यान से ध्यान से, आई ऑब्लिगेट मतलब कि मैं ध्यान, तुम इस बात का ध्यान रखना कि भाई मैं चिंता है मुझे तुम्हारी। He waited for sound the hooves and the end then cut off the right. उसने वेट किया जो, uh, उसकी हॉव्स मतलब कि जो उस, उसकी साउंड थी, उसके जो हॉर्स था उसके पैरों की जो साउंड थी जब तक उसे सुनाई दे रही थी तब तक वो वहीं रहा। और उसके बाद उसने क्या किया, कट टू द राइट, उसके बाद वो राइट की तरफ उसने कट ले लिया, मतलब वो मुड़ गया। अब देखते हैं इस वर्कशीट के क्वेश्चन आंसर कि क्या क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं बेटा, देखिए। तो ये करते हैं filling the following blank using the hints. यहाँ पे हिंट्स दिए गए हैं, हमें इनका यूज़ करके क्या करना है बेटा, इनका यूज़ करके हमें वर्कशीट करनी है, ये फिलिंग द ब्लैंक्स करने हैं। तो आइए करते हैं बेटा, देखिए क्या है फर्स्ट देखते हैं, name the two character in the above extract. यहाँ पे दो करेक्टर्स दिए गए थे, किन किन के बारे में, किन के बीच बात हो रही थी बेटा, एक तो हो रही थी मिलविल के बारे में और दूसरी किसके बारे में बात हो रही थी, जोड़ी के बारे में। तो हम फर्स्ट में लिख देंगे मिलविल और जोड़ी, यहाँ पे लिख दीजिएगा जोड़ी और यहाँ पे लिख दीजिएगा मिलविल, ठीक है। तो ये हो जाएगा फर्स्ट का, ये हो जाएगा फर्स्ट का आंसर और ये हो जाएगा सेकंड का आंसर। तो ठीक है, फर्स्ट एंड सेकंड। नेक्स्ट देखते हैं, Millville was afraid to leave Jody alone because he was scared if Jody dash और डैश बाय अ स्नेक। क्या हो जाएगा, या तो वो लॉस्ट हो जाएगा, गुम सकता है, या क्या हो जाएगा वो, या क्या हो जाएगा, स्नेक द्वारा बिटन कर लिया जाएगा। तो इसका आंसर आ जाएगा थर्ड पे हम लिख देंगे गोट लॉस्ट, यहाँ पे गोट लॉस्ट आ जाएगा और यहाँ पे गोट बिटन आ जाएगा। फोर पे क्या आ जाएगा, गोट बिटन, या तो वो गुम जाएगा या क्या कर दिया जाएगा, got bitten by a snake, snake द्वारा काट लिया जाएगा। सी में देखते हैं नेक्स्ट क्या है, जो Jody did not want Millville to come with him because two reason. Jody अपने साथ मिलविल को नहीं लेके जाना चाहता था, इसके दो रीज़न है। क्यों, if the phone was dash और could not be found he could not have his dash seen. अगर देखो जो फ़ोन है वो क्या हो जाता है, अगर फ़ोन डेड हो जाता है तो यहाँ पे हम लिखेंगे अगर फ़ोन क्या हो जाता है, डेड हो जाता है, तो यहाँ पे नंबर, अ, हम फाइव पे लिख देंगे कि अगर, अ, जो फ़ोन है वो क्या हो जाता है, डेड हो जाता है, ये कलर से बेटा पता लगा लीजिएगा। अगर जोन जो है वो क्या हो जाता है, डेड हो जाता है, कुड नॉट बी फाउंड, वो नहीं मिलता है, तो वो जो अपना डिसअपॉइंटमेंट, जो उदासी है वो उसको दिखाना नहीं चाहता, तो ये नंबर सिक्स का हो जाएगा, ठीक है, ये नंबर सिक्स हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, if the dash was there, if the phone was there, क्या हो जाएगा नंबर सेवन पे, if the phone was there, अगर फ़ोन वहाँ पे होता है, the meeting was so lovely, मतलब बहुत मीटिंग क्या होगी, बहुत लवली होगी, तो ये नंबर एट का हो जाएगा lovely. And dash that he could not share it, और वो उसको अपने, अ, के अपने जो मतलब मिलविल के साथ में क्या नहीं करना चाहता, शेयर नहीं करना चाहता। तो ये जो सीक्रेट है वो उसके साथ में शेयर नहीं करना चाहता। And the secret that could not be share, ये सीक्रेट वो उसके साथ में शेयर नहीं करना चाहता। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर डी। देखिए बेटा, what act as a compass in the forest. जो कंपास है वो कैसे एक्ट करेगा वहाँ पे, वो क्या कर रहा था, द टॉल पाइन, जो टॉल पाइन का ट्री था वो क्या करेगा, एज ए कंपास वहाँ पे यूज़ किया जाएगा, एज ए कंपास वहाँ पे काम करेगा। तो यहाँ पे नंबर नाइन पे आ जाएगा the tall pine, number nine पे क्या आ जाएगा, टॉल पाइन। नेक्स्ट देखते हैं टेन पे, find find a word from the above extract which means not wanting to the something. क्या हो जाएगा भाई, जब आप किसी चीज़ को नहीं चाहते हैं तो उसका मीनिंग क्या हो जाएगा, उसका मीनिंग हो जाएगा बेटा यहाँ पर अनविलिंग। हम क्या कहेंगे, इलेवन में क्या आ जाएगा, अनविलिंग। तो इस तरह से आपको ध्यान से करने हैं बेटा, यहाँ पर थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे देखिए गोट बिट यहाँ पे थ्री आ जाएगा, यहाँ पे फोर आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह का थोड़ा सा आप ध्यान रख लीजिएगा बेटा करते वक्त, क्योंकि बहुत सारे हैं। तो इससे पूरा जो आपका पैराग्राफ दिया है उसको समझाया गया है इसके अंदर पूरी वर्कशीट का। ठीक है, तो इस तरह से बेटा आप ध्यान से करेंगे, अपनी वर्कशीट को कंप्लीट करेंगे, अपनी वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराएंगे। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.